फैक्ट नमबर वन जाए अब इससे सीखने को क्या मिलता है इससे ये सीखने को मिलता है कि कोई परक नहीं पड़ता की आप कोंसा यदि आप यूनीक और कस्टमर्स की ज़रुरतों को समझते हैं तो आप बिजनस में सफल जरूर होगे अब हमारे यूट्यूब के विडियोओ यूट्यूब से भी पहले देखें हमारी A2 एटू एप पर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है डाउनलोड राइट डाउ पैक्ट नमबर टू साल 2003 में कैनेडा के एक शक्स ने वहाँ के स्टोक मार्केट में 800 डॉलर इंवेस्ट किये लेकिन हैरानी की बात ये है कि वह 800 डॉलर सिर्फ दो ही हफ्तों में 350 मिलियन डॉलर में कनवर्ट हो गया यानि कि वह रातो रात करोड पती बन गया तब लोगों को ये लगता था कि वह पक्का अंदर का कोई आदमी है जिसे सारी जानकारी है लेकिन जब उसे पुलिस ने कस्टेडी में लिया और उसके बाद जो उसने कहा उससे पुलिस वालों के होश उड़ गया उसने कहा कि मैं टाइम ट्रैवलर हूँ और धाइसो साल फ्यूचर से आया हूँ तो exactly मुझे पता है कि कौन सा स्टोक गिरेगा और कौन सा स्टोक उठेगा लेकिन पुलिस को ऐसा लगा कि वो शायद उन्हें पागल बना रहा है तो उसपे केस दर्ज कर दिया गया और उसे कोट बुलाया गया लेकिन हैरानी की बात ये है कि वो शक्स कोट पहुँचा ही नहीं और उसके बात से आज तक वो शक्स गायब है फैक्ट नमबर 3 गाइज टिक टोक बले ही इंडिया में बैन हो गया हो लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि टिक टोक ने आज गूगल और फेस्बुक जैसी वेबसाइट्स को पूरी दुनिया में पीछे छोड़ दिया है दरसल क्लाउड फेर की साल 2021 की वेबसाइट रिपोर्स में ये सामने आया है कि इस साल ओनलाइन ट्रेफिक में दुनिया में सबसे जादा लोग टिक टोक पर वीडियो देखने गए है और साल 2021 से पहले तक सबसे जादा लोग गूगल पर जाया करते थे अब इंडिया में बैन होने के बावजूद भी टिक टोक का गूगल और फेस्बुक को पीछे छोड़ना बहुत बड़ी बात है बॉलिवुड में किसी न्यू कमर या आउटसाइडर के साथ पार्शैलिटी आम बात है पर अगर ये सब अमिता बच्चन के बेटे के साथ भी हो रहा हो तो हैरानी तो होगी ही क्योंकि रिसेटली अमिता बच्चन के बेटे अभिशेक बच्चन ने ये उजागर किया है कि बहुत से इवेंट्स में उन्हें बड़े स्टार्स के आने पर सीट खाली करने को कहा गया और तो और उन्हें बिना बताये कई फिल्मों से बाहर निकाल दिया गया गाइज अब अमिता बच्चन के बेटे के साथ ऐसा हो रहा है तो बाकी आउटसाइडर्स का तो क्या ही हाल होता होगा तारक महता का उल्टा चश्मा के जेठालाल यानी दिलीप जोशी की बेटी नियती अपनी शादी के दोरान अपने सफेद बालों को लेकर सुर्खियों में है जी हाँ गाइज नियती ने अपनी शादी में अपने सफेद बालों को हेर डाई तक नहीं करवाया जो की समाजिक दिखावों को खुली चुनोती देता है दरसल जहां एक तरफ लड़कियां शादी से पहले अपने हेर केर के लिए हजारों रुपे खर्च कर देती है ताकि शादी में बाते ना बन सके लेकिन इसके उलट नियती ने अपने सफेद बालों को हेर डाई तक नहीं करवाया जिसके बात से सोचल मीडिया पर उनकी वावाई हो रही है आपको जेठालाल की बेटी की सोच के बारे में क्या कहना है कुमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा अब हमारे यूट्यूब के वीडियो यूट्यूब से भी पहले देखें हमारी एटू एप पर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है डाउनलोड राइट नाउ सो गाइज ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए एटू अमेजिंग फैक्स के हमारे इस चनल को सब्सक्राइब करना मत बुलेगा और बैल आइकन के बटन को जरूर दबाईएगा ताकि आपको लेटिस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सकें ते तुन्द या कनेक्टिए थे मोटिवेटए